नमस्कार, मैं आप सभी को नमस्कार करता हूँ। मैं संजय सोनी, भीलवाड़ा संजय कॉलोनी में रहता हूँ। मेरी पूरी फैमिली यही रहती है। अ, मेरा एक बेटा है नौ साल का, जिसको कुछ परेशानी थी, हमने ध्यान नहीं दिया तो धीरे धीरे हमें बाद में जब पता चलता रहा तो रात को मुँह खोल के सांस लेना, ज़ोर ज़ोर से खर्राटे आना और सही तरीके से सो नहीं पाता था। कई बार नींद में चमक के उठ जाता था। हमें ऐसा लगता था जैसे उसके शरीर के अंदर ऑक्सीजन पूरी तरीके से नहीं जा पा रही है। तो हम लोगों ने उसको अहमदाबाद ले जाने का सोचा और अहमदाबाद के ई एन टी सर्जन को हमने दिखाया कि प्रॉब्लम क्या है। तो हमें वहाँ पे पता चला कि मेरे बेटे के नौ साल के बेटे के एक नाक में मस्सा है और गले में टॉन्सिल हो रखे हैं। तो उन्होंने मुझे ये सजेशन दिया था कि आप दस दिन की टैबलेट दीजिए, अगर दस दिन में फ़र्क नहीं पड़ा तो इसका हमें ऑपरेशन ही करना पड़ेगा। और उन्होंने मुझे इस प्रॉब्लम का नाम बताया था, एडिनो टॉन्सिलाइटिस नाम की कोई प्रॉब्लम थी, इसके बारे में मैं ज़्यादा जानकारी नहीं ले पाया था। फिर मैंने काफ़ी ढूंढा, देखा, सब कुछ किया। फिर हम लोग वापस भीलवाड़ा आ गए। हमने दस दिन का ट्रीटमेंट चालू रखा, लेकिन फिर मेरे भीलवाड़ा के अंदर सबसे अच्छे जानकार डॉक्टर हैं DEV ENT में श्री राजेश सर, जिन्होंने मेरा खुद का भी एक कान का ऑपरेशन किया था, सक्सेसफुल ऑपरेशन किया था, जिससे मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। आज अच्छे तरीके से मेरे कान की सारी परेशानी दूर हो गई। तो फिर मैंने उनसे कंसल्ट करना ज़रूरी समझा एक बार। तो मैं बच्चे को लेके दस दिन के बाद में वहाँ पर गया। वहाँ पे उन्होंने भी मेरे से एक सिंपल सा डिजिटल एक्सरे करवाया। उसके अलावा मेरा कोई किसी तरीके का जांच का खर्चा नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, खाली एक ब्लड टेस्ट हुआ था और एक डिजिटल एक्सरे हुआ था। उसके बाद में जैसे राजेश सर ने बताया था मुझे कि संजय जी ऑपरेशन ही सॉल्यूशन है, तब मैंने एडिनो टॉन्सिलाइटिस का एक सर्जरी के लिए पूछा उनसे, कोई रिस्क, कोई किसी तरीके की दिक्कत। तब उन्होंने मेरे को पूरी तसल्ली देकर ये कहा था अच्छे से ऑपरेशन होगा और बिल्कुल परफेक्ट होगा। तो थोड़ा सा हमें घबराहट थी, लेकिन फिर भी मैं राजेश सर से पहले से परिचित हूँ, क्योंकि मैं खुद ऑपरेशन करवा चुका था, इसलिए मैंने फिर उन्हीं के भरोसे पे मैंने कहा सर आप ही कीजिए ऑपरेशन, मैं अहमदाबाद ले जाना मैंने ज़रूरी नहीं समझा। और आठ फरवरी को फिर हमने डिसाइड किया था राजेश सर से मिल के कि हम ऑपरेशन ही करवाएंगे। और मैंने मेरे बच्चे का, नौ साल के बच्चे का ऑपरेशन करवाया, जिसका नाम है शिवांश सोनी। आ, मैं वैसे डिस्क्राइब नहीं कर पाता, कर पाऊँगा, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि ये ऑपरेशन होने के बाद में जो मेरे बेटे की अब कंडीशन है एक महीने बाद में, हम लोगों ने भी विश्वास नहीं किया था कि इतना सक्सेसफुल ऑपरेशन हो जाएगा। आज वाकई में मैं ट्रस्ट करें मेरी बात का, मैं पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हूँ। अब मेरा बेटा जब रात को सोता है, किसी तरीके से मुंह खुला हुआ नहीं रहता, नाक से आराम से सांस लेता है, कोई किसी तरीके की उसको गले में प्रॉब्लम नहीं है। <clears throat> और सबसे बड़ी बात एक और बताऊँ, इस बीमारी के अंदर ये मैंने मेरे बेटे के लिए नोटिस की थी, जब ये ऑपरेशन नहीं करवाया था तो धीरे धीरे मेरे बेटे का मुंह यहाँ से आगे की तरफ बाहर आने लग गया था और नीचे से अंदर जाने लग गया था। और अमूमन 24 घंटे में जितनी देर वो सोता था या जगता था उसका मुंह खुला हुआ ही रहता था और ये जीभ जरा सी उसकी बाहर की तरफ रहती थी। तो धीरे धीरे वो गले के अंदर इन्फेक्शन, बैक्टीरिया, वायरल जो भी कुछ था उससे इन्फेक्शन होता रहा, टॉन्सिल हो गए। लेकिन मैं इस बीमारी के बारे में इतना नहीं जानता जितना मैं आपसे एक निवेदन करके ये ज़रूर कहूँगा कि नाक कान गला ईएनटी स्पेशलिस्ट अगर आप भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट छोड़ के मैं राजस्थान की भी अगर बात करूँ तो जो मेरा अनुभव मेरे खुद के लिए और मेरे बच्चे के लिए DEV ENT Hospital में रहा था, शायद वो मुझे दूसरी कहीं जगह नहीं मिल पाता। तो अगर आपके भी लगता है बच्चे को किसी तरीके की इस तरीके की कोई आपको सिम्टम नज़र आ रहे हैं, कोई परेशानी नज़र आ रही है, तो तुरंत मैं आपसे ये पर्सनली मेरे बच्चे की कंडीशन को देखते हुए मैं आपको राय देता हूँ कि आप एक बार DEV ENT पे जाके और राजेश सर से ज़रूर कंसल्ट करें। कोई नॉर्मल अगर जांच करवानी है तो जांच भी करवा लीजिए और इस बीमारी का समाधान ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये बीमारी आगे चल के आपके बच्चे के लिए, आपके परिवार के किसी भी सदस्य के लिए ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। लेकिन इस बीमारी का ऑपरेशन भी करवाना पड़ता है, तो किसी भी तरीके का कोई रिस्क नहीं है, कोई किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं है। धन्यवाद।